दुर्गापूर में राची से कोलकाता जा रही बस में भीशन आग लग गई जिस वक्त बस में आग लगी उसमें लगबक 50 यात्री सवार थे बस में सवार तमाम यात्री, ड्राइवर और खलासी सभी सुरक्षित बाहर निकल आए भले ही इस अगनी कान में कोई हता हत नहीं ह लेकिन आग की चपेट में आने से बस का अधिकांच हिस्सा जल गया दुर्गापूर में राची से कोलकाता जा रही बस में भीशन आग लग गई नाशनल हाइवे 19 पर ये बस आग की लप्टों से घिर गई और धूधू कर जलने लगी इस घटना को देख इलाके में संसनी फैल गई सोमवार की राट नाशनल हाइवे नंबर 19 पर चलती बस में लगी इस भायानक आग से दहशत फैल गई बाद में दमकल की दो गारियों ने कई घंटों की मशकत के बाद आग पर काबू पाया इस घटना में कोई हता हत नहीं हुआ घटना के संबंद में जानकारी है कि यात्रियों से भरी एक बस सोमवार को करीब 50 यात्रियों को लेकर राची से कोलकाता जा रही थी इसी बीच राश्ट्रिय राजमार्ग 19 पर विधाननगर के पास इंडो अमेरिकन मोर के पास बस से धुआ निकलने लगा चालक खलासी समित बस में सवार यात्रियों ने ये देखा और अपनी जान बचाने के लिए बस से उतर गए इसके बाद बस से आग निकलने लगी देखते ही देखते पूरा राश्ट्रिय राजमार्ग धुए से भर गया स्थानिय लोगों से इसकी जानकारी मिलने के बाद न्यू टाउन्शिप थाने की पुलिस और दुर्गपूर अगनी शमन विभाग को दी गई आग लगने की घटना हुई है जो इन सभी वाहनों की फिटनेस पर सवाल उठाता है दुर्गपूर से साधन रूज की रिपोर्ट पब्लिक टाइम्स टेंपल, पार्क, किड्स प्लेइंग एरिया और भी बहुत कुछ उपलब्ध होगा गोविंदो धाम रेसिदेंशिल कॉम्प्लेक्स से महस चार किलोमेटर के दायरे में रेल्वे स्टेशन, बर्स्टेंड, मार्केट, हॉस्पिटल, स्कूल की सुविधा होगी उपलब्ध गोविंदो धाम में प्लोट्स और डूपलेक्स बुक करने वालों को मिलेंगे अट्राक्टिव गिट्स, तो फिर देर किस बात की, आपके सपनों को पूरा करने गोविंदो धाम लेकर आया है ड्रीम हाउस प्रोजेक्ट, संपर्क करें 933-222-02961-700-1804855